हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगी विंटर के एक बहुत ही खूबसूरत flowering plant Nasturtium के बारे में।
तो फ्रेंड्स, अब आपको मैं इस वीडियो में बताना चाहती हूँ, देखिए कितने सुंदर ये फ्लावर्स हैं Nasturtium के बारे में। ये देखिए, पूरे पूरे गमले मेरे Nasturtium से भरे हुए हैं। विंटर का ये बहुत ही खूबसूरत सुंदर प्लांट है। तो मैं इसके बारे में भी आपको ये बताना चाहती हूँ कि विंटर्स में इसको भी अगर आप बास्केट्स में लगाएं तो ये बड़ा सुंदर लगता है, या फिर आप जो ये मिट्टी की चौड़ी फैली हुई डिश आती हैं तो ये बड़े सुंदर लगते हैं। वैसे मैंने तो देखिए इनको गमलों में लगा रखा है, ये देखिए। और इनमें आप थोड़ी सी मैन्योर, वेल ड्रेन्ड सॉइल हो एक तो देखिए वेल ड्रेन्ड सॉइल के लिए जो आ, सब लोग जो है नीरी गार्डन की सॉइल भर देते हैं वो नहीं चाहिए। उसमें सैंड मिक्स हो, वर्मी कंपोस्ट मिक्स हो, थोड़ी सी आपकी बोन मील और नीम खली मिक्स हो, उससे जो है इनको ताकत मिलती है और सीजनल्स जो हैं वो बहुत फैलते हैं। उसके आप मिक्सचर में इसको लगाइए। शुरू में चाहे बोन मील आप इसमें मत डालिए, वर्मी कंपोस्ट और नीम खली डालिए, उससे Nasturtium को लगाइए। जब ये फैलने लगे तो आप इसमें बोन मील और मस्टर्ड केक का लिक्विड फर्टिलाइज़र ये ऐड करिए, बहुत अच्छे आपके ये फ्लावर्स होंगे। और इनको कोशिश ये करिए कि देखिए प्लास्टिक के जो लोग पॉट्स में लगाते हैं वो होता ये है कि ये Nasturtium और ये और जितने भी होते हैं, जैसे ये बगल में साल्विया भी लगा हुआ है, ये सब सीजनल प्लांट है। इनकी जो लाइफ पीरियड है शॉर्ट होता है, अप्रैल तक होता है, तेज़ गर्मी में ये सर्वाइव नहीं करते। तो इनको आप ये कोशिश करिए, अभी अप्रैल वगैरह में बहुत गर्मी पड़ने लगेगी तो इनके लिए प्लास्टिक के गमले किसी भी सीजनल winter plant के लिए आप अवॉइड करिए। प्लास्टिक के गमलों में ना लगा करके आप इनको इनको आप लगाइए मिट्टी के गमलों में। प्लास्टिक पॉट्स मत लीजिए और मिट्टी के गमलों में लगाइए। Nasturtium बहुत फैलता है और इसमें भी कई कलर्स आते हैं, मुझे तो सबसे अच्छा ये ऑरेंज कलर ही लगता है। तो इसका जो आप इसको धूप चाहिए, विंटर का हर फ्लावर जो है वो धूप में उसको आपका इसके लिए फ्लावरिंग करने के लिए उसको धूप अधिक चाहिए, तो आप इसको Nasturtium को धूप में रखिए, चार से पाँच घंटे तक की धूप हो। बास्केट को अगर आप हैंग करें तो बहुत खूबसूरत लगता है ये, और चौड़ी डिशेस में भी ये सुंदर लगता है लगा हुआ। कोई मेहनत वाला प्लांट नहीं है, बहुत इजी to grow है। इसकी पॉटिंग सॉइल मैंने आपको बताया forty percent garden soil, फोर्टी परसेंट ही आप सैंड लीजिए उसमें, और कोकोपीट चाहें तो डाल सकते हैं ताकि मॉइस्चर बना रहे उसमें। और ट्वेंटी परसेंट में आप वर्मी कंपोस्ट है, नीम खली है, ये ऐड करके इसको लगाइए, खूब ये फैलेगा। पानी जो है विंटर के जितने भी फ्लावर्स हैं उसमें एक दिन छोड़ के एक दिन पानी दीजिए, गैप कर दीजिए, क्योंकि इनकी जो जैसे ये मुलायम से होते हैं, जैसे ये सुंदर से होते हैं, तो इनकी जड़ें भी उतनी ही सॉफ्ट होती हैं। तो अगर आप रोज़ सवेरे से पानी डालेंगे तो पक्का है कि इसमें रूट रॉट हो जाएगा। जड़ें अगर इसकी ख़राब हो जाएंगी फिर व्यूअर्स को ये समझ में नहीं आता। ये होता है कि इसमें अगर रोज़ का रोज़ पानी देंगे तो उससे इसकी जड़ें जो हैं वो गल जाती हैं। इसमें पानी आप रोज़ मत दीजिए, एक दिन छोड़ के एक दिन दीजिए। तो देखिए कितना सुंदर ये Nasturtium देखने में लग रहा है और ये आपका खूब फैलेगा। इसके साथ ही जो है इसमें अगर आपको इसके पत्तों के पीछे जो है जैसे हल्के हल्के काले कीड़े या कुछ दिखाई देता है तो ये नियम बनता है कि जितने भी, भी है आप नीम ऑयल का स्प्रे, एक चम्मच नीम ऑयल डालिए, उसके अंदर एक लीटर पानी डालिए और पानी भर के बॉटल में, और स्प्रे जो है ये जितने भी आपके विंटर फ्लावर्स हैं सबके ऊपर कर दीजिए। आसपास भी अगर कीड़े होंगे तो वो भी चले जाएंगे पेस्ट, और आपके सारे प्लांट्स जो हैं वो हेल्दी बने रहेंगे। लेकिन इनमें आप मैन्योर का और धूप का, दो चीज़ों का बहुत ध्यान रखिए। पिंचिंग में ये है कि जैसे कि कोई फूल अगर इसका मर गया है, देखिए ये जैसे हम दिखा रहे हैं, ये एक देखिए ये आपको दिखाई देते हैं, ये Nasturtium, ये देखिए ये फ्लावर, अब जैसे ये डेड सा हो गया है, देखिए सूख गया है, तो हम इसको ऊपर से नहीं तोड़ेंगे, नहीं तो ये बीज है तो इसके साइड से और बेल टाइप निकलेंगी और ये बहुत फैल जाएगा। मुझे ये विंटर का बहुत ही प्यारा फ्लावर लगता है।
Nasturtium को बहुत से लोग नहीं भी लगाना चाहते क्योंकि वो ये नहीं जानते कि ये कितना सुंदर और एक सीजनल विंटर फ्लावर है। इसके साथ ही मैं आपको बताऊं, Nasturtium flower के मेडिकल यूज़ भी हैं। आयुर्वेदिक की दवाओं में इसके फूलों का उपयोग होता है और ये खूबसूरती के साथ साथ एक उपयोगी पौधा भी है। तो अगर आपको Nasturtium के विषय में मेरी ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। Bye, happy gardening.